हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे पर कि क्या ट्वेल्थ क्लास की एग्ज़ाम करवाई जानी चाहिए कि नहीं करवाई जानी चाहिए। मिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी ने एक ट्वीट करके ये इन्फॉर्मेशन दी है कि वो एक मीटिंग ऑर्गेनाइज कर रहे हैं ट्वेंटी थर्ड ऑफ मे को, जहां पे बड़े-बड़े मिनिस्टर्स जैसे मिस्टर राजनाथ सिंह जी, अ, स्मृति ईरानी जी और भी कई जो स्टेट गवर्नमेंट के, अ, एजुकेशन मिनिस्टर्स हैं वो और जो सेक्रेटरीज़ हैं, एजुकेशन सेक्रेटरीज़ हैं, वो लोग मौजूद रहेंगे सभी स्टेट्स के। इसका मतलब ये जो एग्जामिनेशन के ऊपर चर्चा है ये होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे डेफिनेटली पूरे इंडिया की बात होगी, किसी पर्टिकुलर सीबीएसई बोर्ड की या किसी एमपी बोर्ड की, यूपी बोर्ड की, बिहार बोर्ड की, किसी पर्टिकुलर स्टेट बोर्ड की बात नहीं होगी, यहाँ पे पूरे इंडिया की बात होगी। तो क्या ये ट्वेल्थ क्लास की एग्जाम करवाई जानी चाहिए या नहीं करवाई जानी चाहिए? आपकी क्या व्यूज़ हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। जब तक हम आपको ये बताते हैं कि एक्चुअल में क्या मुद्दा हो सकता है सीबीएसई का। कई जो बड़े-बड़े विशेषज्ञ हैं, जो एग्ज़ाम विशेषज्ञ हैं, इन लोगों का मानना है कि ट्वेल्थ बोर्ड की एग्ज़ाम बहुत इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम होती है और इसे करवाई जाना चाहिए, क्योंकि ट्वेल्थ बोर्ड के ही रिजल्ट से आप लोगों का फ्यूचर जुड़ा होता है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ट्वेल्थ बोर्ड से कई यूनिवर्सिटीज़ में आपको एडमिशन मिलता है। ट्वेल्थ बोर्ड के एग्ज़ाम के बेसिस पे ही कई जगह पे आपको ईजिली एडमिशन्स मिलते हैं। इसी रिजल्ट को हमेशा आपका पूछा जाता है, ये रिजल्ट आपका मैक्सिमम समय तक काम आता है। तो क्या ये एग्ज़ाम होनी चाहिए? लेकिन यहाँ पे दूसरा जो, अ, फेस है हमारे कॉइन का वो ये है कि अगर ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाई जाती है तो इसमें कितने सारे स्टूडेंट्स का, करोड़ों स्टूडेंट्स, लाखों स्टूडेंट्स का जो फ्यूचर है वो खतरे में हो सकता है, उनकी जान खतरे में हो सकती है। तो ये दो मुद्दे हैं कि अगर आप नहीं करवाते हो तो फ्यूचर और करियर पे बात आती है, और अगर एग्ज़ाम करवाते हो तो बच्चों की जान पे बात आती है। तो सीबीएसई ने कुछ तरीके निकाले हैं जो हो सकता है कि कल की इस मीटिंग में डिस्कशन किए जाएं। सीबीएसई ने एक तरीका निकाला है कि हम सभी जो पेपर्स हैं, सभी जो एग्जाम्स हैं, सीबीएसई अराउंड कंडक्ट करवाता है बहुत सारे सब्जेक्ट के एग्जाम, और हम आपको बताते हैं अराउंड 174 सब्जेक्ट्स होते हैं जिनकी सीबीएसई एग्जाम कंडक्ट करवाता है। लेकिन सीबीएसई ने बोला है कि अब हम इतने सारे सब्जेक्ट के एग्जाम कंडक्ट करवाने की बजाय कुछ ही सब्जेक्ट्स की एग्जाम कंडक्ट करवाएंगे, और उन्होंने इन 174 में से सिर्फ 20 सब्जेक्ट्स को सिलेक्ट करने के ऊपर प्लान किया है। यहाँ पे जो 20 सब्जेक्ट है, मेजर सब्जेक्ट्स हैं जो, वो है physics, chemistry, mathematics, biology, history, political science, business studies, Accountancy, geography, economics and English, इन सब्जेक्ट्स के ऊपर सीबीएसई चाहता है कि एग्जाम कंडक्ट करवाई जाए, क्योंकि जो भी स्टूडेंट है वो 5 या 6 सब्जेक्ट सिलेक्ट करते हैं, उसमें से जो 3 सब्जेक्ट होते हैं वो मेजर होते हैं और एक इलेक्टिव होता है, एटलीस्ट एक या दो इलेक्टिव सब्जेक्ट्स होते हैं। तो 3 सब्जेक्ट जो मेजर सब्जेक्ट है हर स्टूडेंट के, वो प्लस एक इलेक्टिव का वो एग्जाम कंडक्ट करवाना चाहती है। अब यहाँ पे एग्जाम तो अगर कंडक्ट करवाई जाती है तो फिर वही बात, भीड़ इकट्ठा होगी ही सही, डेफिनेटली भीड़ इकट्ठा होगी तो फिर बच्चों की जान का खतरा नहीं होगा, तब क्या करेंगे? तो सीबीएसई ने एक और फंडा दिया है कि हम इस एग्जाम को 90 मिनट्स का कंडक्ट करवाते हैं। 90 मिनट्स में वो क्या करेंगे, तो 90 मिनट्स में सिर्फ आपको दिया जाएगा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस और स्मॉल आंसर टाइप क्वेश्चंस। ये प्लान सीबीएसई ने दिया है मिस्टर रमेश पोखरियाल जी को, और रमेश पोखरियाल जी सारे स्टेट के जितने भी एजुकेशन मिनिस्टर्स हैं और जो भी यहाँ पे एजुकेशन सेक्रेटरीज हैं उन सबसे ये चीज़ डिस्कस करेंगे और फिर वो ये डिस्कस करेंगे कि क्या ये एग्ज़ाम इस लेवल पे कंडक्ट करवाई जा सकती है। हो सकता है कि यही मुद्दा रहे कल की इस बड़ी मीटिंग का। तो अब देखते हैं कि क्या होने वाला है। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात ये होगी देखने वाली कि इस मीटिंग के बाद में हमें क्या रिजल्ट देखने को मिलेगा और अगर एग्ज़ाम होती है तो ये एग्ज़ाम कब करवाई जाएगी, क्योंकि अभी भी कोरोना के केसेस थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। तो अगर ये एग्ज़ाम होती है तो ये एग्ज़ाम कब करवाई जाएगी, इसी पैटर्न में अगर करवाई जाती है तो। तो देखते रहिए हमारे इसी चैनल को, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए, और ऐसी ही न्यूज़ हम आपके लिए लाते रहते हैं। और भी एजुकेशनल वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank you so much for watching.